हम सबने समोसा, टिक्की, पकौड़ा ऐसी चीजें तो बहुत खाई हैं। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत बहुत स्पेशल और अपने स्वाद में एकदम यूनिक और पॉपुलर नागपुर की प्रसिद्ध सांभर वडी। अब आप इसे सांभर बड़ा मत समझिएगा, नागपुर की पॉपुलर स्ट्रीट फूड है सांभर वडी, जिसको एक स्पेशल तरीके से बनाया जाता है। सच मानिए फ्रेंड्स, टेस्ट में इतनी लाजवाब है, जिसको भी आपने इसको एक बार खिला दिया वो उसका स्वाद नहीं भूल पाएगा। लॉकडाउन के लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी, क्योंकि सारा सामान इसका हमारे घर में ही रहता है।
हाय एवरीवन, मैं हूँ पारुल, CookwithParul में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
और आज की ये ट्रेडिशनल सांभर वडी हम बनाएंगे हेल्दी कुकिंग ऑयल में, यानी डिसानो एक्स्ट्रा लाइट ऑलिव ऑयल में, जो हमारी डे टू डे कुकिंग के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि ये ऑलिव ऑयल के गुणों के साथ हमारी डेली इंडियन कुकिंग के लिए भी बेस्ट है। ये हमारे खाने के टेस्ट को बरकरार रखता है, ऑयल की स्मेल और टेस्ट खाने में मिक्स नहीं होता। डिसानो एक्स्ट्रा लाइट ऑलिव ऑयल में हेल्दी फैट्स लाइक म्यूफा और प्यूफा हैं, जो हमारे हार्ट के लिए भी बहुत अच्छे हैं और ये हमारे कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कंट्रोल करता है। और जिनके मन में भी ये डाउट है क्या इसमें इंडियन कुकिंग हो सकती है, तो आज इसमें मैं ये नागपुर की ट्रेडिशनल रेसिपी बनाने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। स्पेशल यूनिक और क्रिस्पी सांभर वडी बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है दो कटोरी बेसन। आप घर की कोई भी कटोरी, कप, कुछ भी मेजरमेंट के लिए सेट कर लें, उसी अनुसार आप सारा मेजरमेंट ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ इस कटोरी से दो कटोरी लिया है बेसन और एक कटोरी ली है मैदा। रेशो जैसे मैंने दो कटोरी बेसन लिया है और एक कटोरी मैदा, इसे आप उल्टा भी कर सकते हैं। आप दो कटोरी मैदा ले लें, एक कटोरी बेसन भी कर सकते हैं, लेकिन ट्रेडिशनली इसी तरह सांभर वडी बनाई जाती है। इससे स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। बहुत ही स्पेशल रेसिपी है, बनाना भी बहुत आसान है। सबसे पहले आप लीजिए एक बड़ा बर्तन और इसमें हम डालेंगे दो कटोरी बेसन, साथ ही डाल देंगे इसमें एक कटोरी मैदा और अब इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी। ये सब चीज डालने से जो इसका फ्लेवर है, इसका कलर और टेक्सचर बहुत ही सुंदर लगता है, खाने में भी बहुत जबरदस्त टेस्ट आता है। साथ ही इसमें जाएगा इसके फ्लेवर को और एनहेंस करने के लिए आधा छोटी चम्मच अजवाइन। इस तरह से क्रश करके डालें, खुशबू बढ़िया आ जाएगी। और वड़ी को सुपर क्रिस्पी बनाने के लिए क्विक ट्रिक, मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़ा चम्मच गरम तेल। ऑयल को मैंने अच्छे से गरम कर लिया है। हॉट ऑयल डालने से इसमें बहुत ही बढ़िया क्रिस्प आएगा और फिर बड़ी आपकी बिल्कुल ऑयल अब्सॉर्ब भी नहीं करेंगी। जरूर ट्राई करें इस ट्रिक को। तेल बहुत गर्म है, इसलिए आप चम्मच से एक बार बढ़िया से मिला लें।
और अच्छे से एक बार चम्मच से मिक्स करने के बाद अब आप इसे छू सकते हैं। इसे करें बढ़िया से मिक्स, इस तरह मसलते हुए, जिससे कि रेशे रेशे में बढ़िया से ऑयल चला जाए। फिर इससे जब आप बड़ी बनाएंगे तो वो अंदर तक खस्ता और क्रिस्पी बनेंगी। और अब आप थोड़ा सा हिस्सा इस तरह मुट्ठी बांध कर देखिए और आप देख सकते हैं कि ये बंध रहा है। इसका मतलब जो हमने इसमें मोइन डाला है यानी ऑयल डाला है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अगर बिखरा बिखरा लगे तो आप थोड़ा सा ऑयल इसमें और ऐड कर लें। अब इसका हमें लगाना होगा सख्त आटा, तो थोड़ा थोड़ा करके आप पानी डालें और जो हम रोटी पराठा बनाते हैं ना उससे थोड़ा सख्त आटा लगाएं, यानी सेमी हार्ड आप कह सकते हैं, ना बहुत ज्यादा मुलायम ना बहुत ज्यादा सख्त। एक साथ पानी बिल्कुल ना डालें, थोड़ा थोड़ा डाल करके इसका आटा हम गूंथ लेंगे। और ये लीजिए, बिल्कुल बढ़िया से मैंने सख्त आटा इसका लगा लिया है, आप देख सकते हैं ना, परफेक्ट। अब इसके ऊपर आप लगाइए थोड़ा सा ऑयल का हाथ इस तरह से, जिससे कि ये ऊपर से सूखे नहीं। तो इसको रख देते हैं सेट होने के लिए और बनाते हैं सांभर वडी की स्पेशल बहुत ही टेस्टी स्टफिंग। वड़ी की स्पेशल स्टफिंग के लिए ना तो हमें आलू चाहिए ना ही किसी प्रकार की सब्जी। हम आज इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे हरे धनिए से, यानी कोथमीर जिसे हम बोलते हैं। यहाँ पर मैंने लगभग 200 ग्राम हरा धनिया लिया है। फ्रेश हरा धनिया अच्छी तरीके से धो लिया, धो करके बढ़िया से उसका पानी निकाल करके सुखा लिया है। जरूरी पॉइंट, पानी नहीं होना चाहिए हरे धनिए में। हरे धनिए को यहाँ पर हम बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो इस तरह से हम हरे धनिए को फाइन कट कर लेंगे। लीजिए, हरा धनिया हो गया है कट करके रेडी। अब आप गैस पर चढ़ाएं एक पैन या कढ़ाई, फ्लेम को यहाँ कर दें लो मीडियम। अब इसमें हम सबसे पहले डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल के गर्म होते ही सबसे पहले इसमें हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच जीरा। फ्लेम को यहाँ लो मीडियम रखेंगे। मैंने एक इंच अदरक, पाँच छह कली लहसुन की और तीन चार हरी मिर्च को अच्छी तरीके से पीस लिया। इस तरह से पेस्ट तैयार कर लिया है। एक बड़ा चम्मच पोस्त दाना, जिसे आप खसखस भी बोलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट इस रेसिपी का। दो बड़ा चम्मच सफेद तिल। महाराष्ट्रियन रेसिपीज की खासियत होती है तिल, खसखस, मूंगफली, ये सब चीजें, जिससे वो टेस्ट निकल कर आता है। इतना भर भून लें कि तिल का कच्चापन निकल जाए, हल्का गुलाबी सा रंग आ जाए। अब इसमें हम डाल देंगे आधा कप खोपरा यानी डेसिकेटेड कोकोनट। और इस तरह से दो मिनट भूनने के बाद इसमें हम डालेंगे फ्लेवरफुल मसाले। एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा छोटी चम्मच गरम मसाला, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी और आधा छोटी चम्मच आमचूर पाउडर, बढ़िया फ्लेवर के लिए, अच्छी खटास के लिए। आप इसकी जगह पर चाहें तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं। सभी मसालों को मिक्स करेंगे और इसके फ्लेवर को बैलेंस करने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच चीनी। बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप खट्टा मीठा फ्लेवर पसंद करें तो डालिए, वरना इसके बगैर भी बना सकते हैं। तीन बड़ा चम्मच रोस्टेड मूंगफली का पाउडर। सिंपल कच्ची वाली मूंगफली को तवे पे मैंने भून लिया, छिलका हटा करके उसको मिक्सी में चला लिया। तो इस तरह हमारे पास सींगदाना पाउडर तैयार हो गया। साथ ही मैं इसमें डाल दे रही हूँ रोस्टेड मूंगफली थोड़ी दरदरी कुटी। अच्छा लगेगा इसका स्वाद, जब आप खाएंगे तो मुंह में क्रंच आएगा। और साथ ही यहाँ पर हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। सभी चीजों को कर देंगे मिक्स।
और फाइनली गया बारीक कटा हुआ हरा धनिया। लग रही है ना एकदम स्टफिंग मस्त। और लो मीडियम फ्लेम पर हरा धनिया डालकर अच्छे से सभी चीजों को करेंगे मिक्स। और अच्छे से बस आपको इतना भर मिक्स करना है हरे धनिए को कि हरा धनिया सब चीज़ों के साथ मिक्स हो जाए, साथ के साथ हल्का सा नरम हो जाए। सिर्फ एक से डेढ़ मिनट ही आपको इसको लो मीडियम फ्लेम पर इस तरह पकाना है। तो बस इस स्टेज पर आप देख सकते हैं हरा धनिया भी हल्का नरम हो गया है, स्टफिंग एकदम बेहतरीन लग रही है। गैस को ऑफ कर देंगे। चलिए तो अब अपने आटे को भी कर लेते हैं चेक। परफेक्ट। एक बार और इसे अच्छे से मसल लेंगे। और अपने बेसन वाले आटे में से अब हम इस तरह से पूड़ियों की तरह छोटी-छोटी लोइयां तोड़ेंगे और हाथ से इस तरह घुमाते हुए इसका पेड़ा तैयार करेंगे। बहुत ज्यादा बड़ी नहीं, बस इस तरह छोटी, जैसे पूड़ी के लिए करते हैं ना, बस वैसे ही। तो सभी लोइयां हम बिल्कुल इसी तरह तैयार कर लेंगे। अब आप लीजिए एक लोई और एक लीजिए बेलन। हल्का सा ऑयल लगा करके प्लेटफॉर्म को और बेलन को ग्रीस कर लीजिए, या जो चकले पे आप बना रहे हैं तो चकले को बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी बेलने में, ना ही चिपकेगा, क्योंकि हमने सख्त आटा लगाया है ना, तो उसकी वजह से ये बिल्कुल परफेक्ट आपसे मिल जाएगा। ये देखिए थिकनेस कुछ इस प्रकार की, मीडियम। एक बड़ा चम्मच आप स्टफिंग लीजिए और इसके बीच में इस तरह आप लंबाई में इसको फिल कर दीजिए। और अब आप लीजिए थोड़ा सा पानी। पानी आप इसके किनारों पर, जैसे कि हम इसकी एजेस को अच्छी तरह सील कर दें, इस तरह हम लगा देंगे। अब ये वाला पोर्शन इसके ऊपर और ये वाला इसके ऊपर, बिल्कुल इस प्रकार अच्छे से प्रेस कर दीजिए हल्के हाथ से। थोड़ा सा पानी यहां भी लगा लेंगे और ये पोर्शन इसके ऊपर यहां से पैक, मतलब कि आप समझ लीजिए हम गिफ्ट बॉक्स बना रहे हैं। ये लीजिए, तो बिल्कुल इस तरह से हम सारी ही वड़ी तैयार करेंगे, है ना एकदम परफेक्ट और बहुत आसान भी। अब आप दूसरा शेप देखिए, बिल्कुल इसी तरह से हम इसको भी लंबाई में बेल लेंगे। इस तरह से बेल करके अब आप इसमें फिल कीजिए यहाँ पर स्टफिंग। जैसे स्प्रिंग रोल्स बनाते हैं ना, हम दूसरी शेप वो वाली भी दे सकते हैं। और अब हम लगा देंगे थोड़ा सा एजेस पर पानी और इसको यहाँ से पैक करेंगे इस तरह। और ये वाला पोर्शन हल्का पानी यहाँ लगा करके इधर मोड़ देंगे और ये पोर्शन इधर। और अब इसको बिल्कुल स्प्रिंग रोल की तरह से यहाँ पर लगाइए पानी, इसको कर दीजिए रोल। तो जो शेप आपको अच्छी लगे, जो बनाने में आसान हो, वो आप बना सकते हैं। तो लीजिए दूसरी शेप हमारी वड़ी की इस प्रकार तैयार हो गई, रोल वाली।
तो ये लीजिए, मैंने सारी ही वड़ी इस तरह से तैयार कर ली हैं और ये कितनी बढ़िया लग रही हैं। बनने के बाद देखिएगा कितनी बढ़िया बनेगी। बस आपको एक ही बात का ख्याल रखना है, पानी से अच्छी तरीके से सील करें और जो आटा लगाया था उसे थोड़ा सख्त लगाएं। परफेक्ट आपकी बड़ी इस तरह तैयार हो जाएंगी। और इस तरह बना करके आप 2 से 3 दिन के लिए एक एयर टाइट कंटेनर में भर करके फ्रिज में रख दीजिए। फिर जब आपको भूख लगे बस निकालिए और फ्राई कीजिए। तो चलिए करते हैं फटाफट से सांभर वडी को फ्राई। अब हम गैस पर रखेंगे एक कढ़ाई और कढ़ाई में हम डालेंगे Disano extra light olive oil. हम सभी जानते हैं ऑलिव ऑयल को हेल्दीएस्ट एडिबल ऑयल माना जाता है और Disano extra light olive oil daily cooking के लिए भी बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि ये ऑयल जल्दी जलता भी नहीं है, तो आप इसे रीयूज भी कर सकते हैं। तो अब खाने में क्यों कंप्रोमाइज, दिल खोल के खाइए और खिलाइए। तो आप भी इसे एक बार जरूर ट्राई करें। परचेज लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। ऑयल को मीडियम फ्लेम पर बढ़िया से गर्म होने देंगे। ऑयल में से अच्छी हीट आ रही है, फ्लेम को कर दीजिए लो मीडियम, क्योंकि हमें पूरी वड़ी को लो मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। ज्यादा गर्म तेल में अगर आप फ्राई कर देंगे तो ऊपर से बहुत ही जल्दी ब्राउन सी हो जाएंगी, अंदर तक सिक नहीं पाएंगी। और इस स्टेज पर जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए, धीरे धीरे हम लो मीडियम फ्लेम पर बड़ी को फ्राई करेंगे। एक बार में उतने ही पीसेस डालेंगे जितनी कढ़ाई में स्पेस है और हम हैंडल कर पाएं। अभी बिल्कुल नहीं छुएंगे। जब ये धीरे धीरे ऊपर आने लगेगी, देखेंगे कि बबल्स कम हो जाएंगे, उसके बाद हम इसे फ्लिप करेंगे। और आप देख सकते हैं कि बड़ी अपने आप ही ऊपर आ रही हैं। धीरे धीरे बस इस तरह से आप ऑयल को हिलाइए। परफेक्ट, सिंपल सरल रेसिपी है, बहुत ही ज़बरदस्त लगते हैं खाने में, करारे होते हैं, बेसन का बेहतरीन स्वाद होता है इसमें। और धीरे धीरे हम इस तरह चम्मच से इसको पलट देंगे, दोनों साइड से क्रिस्पी गोल्डन फ्राई कर लेंगे। ऊपर से थोड़ा सा और इसे गोल्डन कर लेंगे। और आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा गोल्डन क्रिस्पी टेक्सचर आ गया है और कलर भी दोनों साइड से आप ये देखिए परफेक्ट, एकदम मस्त दिख रहे हैं। तो बस इस स्टेज पर सबको निकाल लेंगे। इसकी फ्राइंग में बहुत ज्यादा समय बिल्कुल नहीं लगता है। ये देखिए बिल्कुल भी ऑयल एक बूंद भी अब्जॉर्ब नहीं किया है, जैसे कि आप इसके टेक्सचर से ही समझ सकते हैं। एकदम परफेक्ट खस्ता, एकदम क्रिस्पी हमारी सांभर वडी तैयार हुई है। और इसको हम प्लेट पर निकाल लेंगे। और आप देख सकते हैं नीचे प्लेट पर भी एक बूंद ऑयल नहीं आया है। आपके सामने मैंने अभी निकाले हैं, बिल्कुल कुरकुरे। और सेकंड बैच की भी बड़ी हम बिल्कुल इसी प्रकार लो मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। चलिए, तो जब तक हमारे सेकंड राउंड के सांभर वडी फ्राई हो रहे हैं, फटाफट बनाते हैं सांभर वडी का साथ देने वाली स्ट्रीट स्टाइल इंस्टेंट कड़ी। तो यहाँ पर मैंने लिया है लगभग आधे कप दही, 5 बड़े चम्मच के करीब है। फ्रेश दही घर का जमा हुआ लिया है। अच्छे से फेंट लीजिए।
साथ ही इसमें हम डाल देंगे दो से तीन बड़े चम्मच पानी। थोड़ी पतली सी होती है ये कड़ी। स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, बहुत ही थोड़ा सा, आधा छोटी चम्मच भुना जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच चीनी, हल्की सी मिठास के लिए, पसंद हो तो डालिए। एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इस पर लगाएंगे एक जबरदस्त फ्लेवरफुल तड़का। गैस पर चढ़ाइए एक तड़का पैन, फ्लेम को लो रखिए और इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच ऑयल। ऑयल के गर्म होते ही इसमें जाएगा आधा छोटी चम्मच जीरा, आधा छोटी चम्मच सरसों, एक पिंच हींग, तीन से चार लहसुन की कली बारीक कटी हुई, तीन से चार हरी मिर्च बारीक कटी हुई। बहुत ही मस्त बनता है ये तड़का। साथ ही डालेंगे इसमें दो पिंच हल्दी। अच्छे से करिए मिक्स लो फ्लेम पर, और थोड़ा सा करी पत्ता, और फाइनली दो स्लिटेड हरी मिर्च। लीजिए हमारा इंस्टेंट कड़ी के लिए मस्त तड़का है बिल्कुल रेडी। गैस को ऑफ करेंगे और तड़के को तैयार दही में लगा देंगे। लग रहा है ना एकदम बढ़िया। अच्छे से कर दीजिए मिक्स। और ये लीजिए हमारी इंस्टेंट कड़ी है बिल्कुल तैयार सांभर वडी के लिए। लग रही है ना टेम्पटिंग सी? जरूर बनाइएगा, बहुत पसंद आएगी आपको ये इंस्टेंट कड़ी। तो चलिए करते हैं सर्व। और ये लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारा झटपट बनने वाला super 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 tasty crispy मजेदार Nagpur Sambhar Vadi. और ये देखिए बने हैं ना हर तरफ से एकदम क्रिस्पी कुरकुरे करारे, समोसा भी फेल है इसके आगे। तो ये देखिए इसका क्रिस्प, ये देखिए आप मेरे काटने से ही समझ सकते हैं कि ये कितने खस्ता और क्रिस्पी बने हैं। सुपर। एक एक लेयर आप देख सकते हैं अंदर तक की परफेक्ट क्रिस्प के साथ सिकी हुई और स्टफिंग एकदम परफेक्ट। इसको अगर आपने एक बार खा लिया ना तो आप खाते रह जाएंगे, बार बार बनाना चाहेंगे। इतना बढ़िया और इतना बेहतरीन स्वाद है, बहुत ही क्रिस्पी खस्ता और कड़ी के साथ जब आप इसको खाएंगे तो इसका तो कॉम्बिनेशन जबरदस्त है। और जिस तरह से नागपुर में इसको सर्व किया जाता है, मैंने उस तरीके से भी चाट वाली प्लेट में इसको सजाया है, क्योंकि असली मजा तो ऐसा ही है। इसको इसी तरीके से वहां दिया जाता है, ऊपर से डाल दी जाती है कड़ी, तो मजा आ जाता है। और फ्राइड मिर्च के साथ जब आप इसे खाएंगे ना, जबरदस्त कॉम्बिनेशन। ये देख रहे हैं इसकी स्टफिंग। बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। मुझे जरूर बताइए कि कैसी लगी आपको आज की ये स्पेशल Nagpur Famous Sambhar Vadi की रेसिपी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज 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 चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसी तरह मेरा इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को भी जरूर फॉलो करें और सभी रेसिपीज की डिटेल्स आप मेरी वेबसाइट CookwithParul dot com पर देख सकते हैं। Thank you for watching CookwithParul. जय हिंद, जय भारत।